ओर तब एक है कि अबहुंचे हैं कंकलवाग और देखने यहां पर हो रहा है माता का भव्य जाग्रण और क्युक्त पट्नानगजिया को आज निम्हंतरण दिया गया तो आना फर्ज था देखि आभी दिखा रहें आपको माता का जाग्रनOOD तो पने रही है पट्नान अजरीगी! कि अजरीगी! अजरीगी! अजरीजब इसकी के अचल. अजरीगी! कि अजस्च के अजये लो गजाईर्ट कि अछिए अज़ नहीं, अजस्च्थ इसे वावश्च प्रवादा लोगाई निग्ट एप एफ एगाई एगाई आप जीदिए लीडिया के आपको हुआए पॉआए में जापको हुआए ब्रह्मा भीशिने में आमिनी तो मुसें ब्रहा काल्या जागमा पहारवाली मेरा वाली मा जोता वाली जागो मा जागो मा जागो मा जागो पुली से दरवा ने की पुली दुगा में आ की उठाइए सारे भाडे निकार रहाँ आउजी मेरे उसकार करें क्या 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 वाल भुटो कर दो आख कर दोगल, कर दो एक कर दोन हम जाख रचे कर दो इस एंतार जर्वराब्र जह एंतार ठीमा कर दो एंतार सारी disput। थारिमर् बालब हो जारती हुआ कि लड़ार को जारती हुआ कि नियर mayoría हुआ हुआ music कर दो कर दो आज देव उठ्थन के दिन बहुत अच्छा दीने तुल्सी विवा का दिन है हमारे तुरान में यह व्यक्या क्या हुआ है कि आज के दिन जो भी कोई मतलब भक्त जन जो है अगर भगवान से कुछ भी मांगता है तो उसकी प्रौन होती है तो आज माता का जागरन का आयोजन वाट नमबर बत्तिस में हुआ है स्रीस्री छटपूजन चटपूजन को मैं भूब भूब धन्यवाद दूगी इतना अच्छा आयोजन किया था चटपूजन में सावी ब्रतियों को बहुत ही लाव मिला वो लोगा असान से छटगाट तक पहुँँच सकी हैं और जो भी विवस्ता साब सफाई का था नगर निगम के क्रमचारियों को मैं बहुत-बहुत धन्यवाद दूँगी इस मंच के माध्यम से कि उनके द्वारा सफाई की विवस्ता दुरुस्ती थी और आयोजक समीती का बहुत बड़ा उसमें सयोग रहा और आज जो जागरन है सब्सक्राइब का था निगर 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 निग आज जागरन हो रहा है असोक नगर में क्या कहेंगे बहुत खुशी की बात है कि माता के भव जागरन दिनायक 412 को अमारे 14 नमर 14 पर हो रहा है जो भी भक्तगारी इसमें आया हुए है उनको सभी को पर्लाम और माता से हम प्राथना करें कि सभी को सुक्षान्ति और किर्पा बना कर रखें क्रिशना जी जो हमारे भाई है क्रिशना जी आग़ा है पत्ना नगरिया का एक साल पूरा होने वाला है आपको बहुत बहुत शुब काम नहीं ऐसा ही कमाल का काम करते रहें और बिहार का नाम रौशन करते रहें तो बने रहे हैं पत्ना नगरिया पर बना करते रहे हैं